Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS. And in the class of UPSC CSAT, today I will discuss previous year questions based on mensuration and geometry. अब Mensuration में से एक ऑलमोस्ट एक क्वेश्चन तो हर बार आ ही जाता है एग्जाम के अंदर। और आप ये देखिए कि ऐसा डीप में नॉलेज होनी जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है आपको Mensuration की, बस अगर आपके जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं, बेसिक आपको थोड़ा सा भी नॉलेज है यूनिट्स वगैरह की, तो आप इजीली उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। जो क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं बेटा, लॉजिकल क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, बार बार रिपीटेडली मैं आप लोगों को कह रही हूँ कि यूपीएससी के अंदर लॉजिकल क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप लॉजिकली स्ट्रॉन्ग और थोड़ा सा आपके कंसेप्ट क्लियर है, इन दैट केस आप क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर लोगे। तो आज की क्लास के अंदर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैं डिस्कस करूंगी, तो उससे पहले सभी वीडियो को शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, सभी अपने फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को शेयर कर देंगे। ओके, तो उससे पहले एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जो भी स्टूडेंट्स अभी प्रिपेयर कर रहे हैं UPSC CSAT के लिए, जिन्होंने एग्ज़ाम देना है, अभी यूपीएससी का एग्ज़ाम प्रीलिम्स फिफ्थ जून को है, सभी को पता है। तो फिफ्थ जून को जिन जिन स्टूडेंट्स ने भी एग्ज़ाम देना है, तो उनके लिए एक ये लगा के चलिए कि एक इम्पोर्टेंट एडवाइस है कि सबसे पहले अगर आप जब CSAT के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो क्या करना है कि अपने जो जो वीक एरियाज, आप देखो कि सिलेबस के अंदर से ये ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ठीक है। अब उन टॉपिक्स के अंदर से अब पूरा कंप्लीट करने का तो अपने पास में टाइम है नहीं, क्योंकि टाइम काफ़ी कम बचा है, तो कंप्लीट करने का हमारे पास में टाइम नहीं है। तो उस केस में क्या करें, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो कि जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है, लाइक नंबर सिस्टम हो गया आपके पास में, ठीक है, percentage, LCM, HCF, ratio, proportion, तो इस तरह से जो जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इस तरह से Logical Reasoning के अंदर अगर हम बात करें, डायरेक्शन सेंस हो गया, ऑर्डर एंड रैंकिंग हो गया, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ठीक है ना। तो इन टॉपिक्स में से हर बार दो से तीन क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं, तो उन पर्टिकुलर टॉपिक्स को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो तो कर ही लीजिए, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको कंप्लीट कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए अभिपीडिया आप लोगों को एक Micro Courses प्रोवाइड कर रहा है। Micro Courses मीन्स कि आप सिंगल सिंगल टॉपिक ले सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर बेटा Micro Courses का लिंक अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में जाओगे, जब शो मोर पे जाते हो आप यूट्यूब के अंदर, तो वहाँ से नीचे डिस्क्रिप्शन पे जब आप जाते हो तो वहाँ पे आपको Micro Courses का लिंक मिलेगा, तो वहाँ से आप क्वांट, Logical Reasoning, इंग्लिश सभी के Micro Courses ले सकते हो। इवन आपके पास में काफ़ी फ्लेक्सिबल सिस्टम है कि ज़रूरी है कि आपको वीडियो लेक्चर्स, तो आप वीडियो लेक्चर्स लीजिए, ठीक है। अगर आपको ज़रूरत है प्रैक्टिस क्वेश्चंस की, in that case you can take only practice questions, okay. तो आप एक बार चेक जरूर करना, आपको जो भी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हो, ओके। ज़्यादा टाइम नहीं लेते, आगे क्वेश्चंस की तरफ मूव करते बेटा। क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले थे हाँ जी, आज हम Mensuration पे बेस्ड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और देखिए, मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि क्या हो रहा है कि क्वेश्चन इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, इजी क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं, जस्ट आपका छोटे छोटे कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, ठीक है। अब जैसे यही क्वेश्चन है, कितना इजी क्वेश्चन है, क्या 2021 के अंदर आया हुआ था, एक cubical vessel of side 1 metre is filled completely with water, water fill किया गया है उसके अंदर, ठीक है। अब वाटर फिल किया गया है, अब आगे क्वेश्चन है how many millilitre of water it contain in it, कितना मिलीलीटर वाटर आएगा। अब देखो, सबसे पहले तो अगर हम बात करते हैं वाटर उसके अंदर आ रहा है, तो कोई भी वेसल के अंदर, कोई भी वेसल के अंदर अगर हम कोई भी चीज़ कंटेन कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे हमारे पास में वाटर है, मिल्क है, कुछ भी हो सकता है, तो उसके लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है, वॉल्यूम की। वॉल्यूम बताता है कि उस पर्टिकुलर वेसल के अंदर कितना कोई भी, अ, कोई भी आपका वेरिएबल कंटेन हो सकता है, जैसे कि वाटर हो गया, मिल्क हो गया, या कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, वॉल्यूम फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब क्यूबिकल वेसल का वॉल्यूम अगर मैं देखूँ तो वॉल्यूम बेटा क्या होगा, एक साइड क्या है 1 मीटर, तो क्यूब का वॉल्यूम क्या हो गया हमारे पास में 1 मीटर क्यूब ही रहेगा। क्या रहेगा, 1 मीटर क्यूब। अब यहाँ पे मैंने ये लिख के क्यों बताया, मैं डायरेक्टली भी आपको बोल देती कि बेटा 1 मीटर क्यूब रहेगा, because अगर मान लो हमें कहीं पे यहाँ पे यूनिट 2 मीटर गिवन है तो उस केस में क्या करते हैं, 2 into 2 into 2, 4 given है तो 4 इंटू 4 इंटू 4, ओके, तो ये हो गया। अब यहाँ पे बट क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन कह रहा है कि हाउ मैनी मिलीलीटर, मिलीलीटर कितने मिलीलीटर वाटर कितना कंटेन हो सकता है। तो यहाँ पे आपकी यूनिट्स क्लियर होनी चाहिए। तो हमें पता है कि 1 मीटर क्यूब, 1 मीटर क्यूब किसके इक्वल होता है, 1000 लीटर के इक्वल होता है बेटा। किसके इक्वल होता है, 1000 लीटर के इक्वल होता है। अब उसने पूछा आपसे मिलीलीटर के अंदर, मिलीलीटर में पूछा है, that means कि लीटर की वैल्यू किसके इक्वल होगी। हाँ जी, अगर हम यहाँ पे, आ, लीटर की बात करें तो 1 लीटर इज इक्वल टू क्या होता है आपके पास में 1000 मिलीलीटर, ठीक है। तो यहाँ पे 1000 के साथ में इसको और मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना आ गया, 6 जीरोस आ जाएंगी। ओके, तो आंसर क्या आ गया आपके पास में, हाँ जी 6 जीरोस बेटा इसके अंदर है, क्या आ गया ऑप्शन डी। यहाँ पे ऐसे भी आ सकता था 10 रेज टू पावर 6। क्लियर। देखो सिंपल क्वेश्चन था। अब अगर हम बढ़ते हैं 2022 की, 20 की तरफ, तो 20 के अंदर भी क्वेश्चन आया हुआ था, क्वेश्चन आया हुआ था। यहाँ पे क्या था देखो, let X and Y be the volumes and M and N to be the masses of the two metallic cubes M and, uh, sorry P and Q. दो मेटालिक क्यूब्स हैं, क्यूब्स, क्यूब्स मतलब वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है आपके पास में, साइड का क्यूब, ठीक है, जैसे अभी लास्ट क्वेश्चन के अंदर था। दोनों के अंदर देख लो वॉल्यूम का कंसेप्ट है, पिछली बार भी वॉल्यूम का कंसेप्ट था, 2020 के अंदर भी वॉल्यूम का कंसेप्ट यूज हो रहा है। Each side of cube is two times that of P. अब हमारे पास कह रहे हैं जो साइड है ना क्यू की वो क्या है, two times of P and mass of Q is two times of P. Let U is equal to M by X and V is equal to N by Y, which one of the following is correct? कह रहा है कौन सा करेक्ट है। अब देखिए यहाँ पे दो वेसल है हमारे पास में cubic, one is P one is Q, metallic cubes हैं, मेटालिक क्यूब्स हैं। अगर यहाँ पे हम बात करते हैं कि भाई उसकी साइड, ठीक है, तो साइड अगर मैं कंसीडर करके चलूं कि यहाँ पे एक इसने कहा है कि each side of Q is two times that of P, P से टू टाइम्स है, क्यू की इज टू टाइम्स है, दैट मीन्स कि अगर ये ए है तो ये कितना हो गया आपके पास में टू ए हो गया, ठीक है। अगर हमारे पास में साइड है दैट मीन्स कि हम वॉल्यूम फाइंड आउट कर सकते हैं, तो वॉल्यूम की अगर मैं बात करूं तो वॉल्यूम क्या हो गया, दिस इज ए क्यूब, और टू ए का क्यूब करेंगे तो बेटा कितना आ जाएगा, two A into two A into two A, that means eight A cube. कितना आ जाएगा, एट ए क्यूब आ जाएगा यहाँ पे आपके पास में, this is eight A cube, done. अब बात कर रहे हैं मास की, दूसरा पॉइंट क्या है हमारे पास में, मास। अब यहाँ पे इसने क्या कहा है, देखिए कह रहा है कि each side of Q is two times the P and mass of Q, mass of Q is two times that of P. P से मास कितना है, टू टाइम्स है, दैट मीन्स कि अगर मैं बात करूं भाई ये बी है तो ये कितना हो गया आपके पास में, टू बी हो गया। ओके, अब इसने क्या साइन दिया इसको कि हाँ जी जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम का क्या है, X and Y is the volume, means this is equal to X, this is equal to Y, and the sides, जो मास है, मास को वो क्या कह रहा है आपके पास में, मास के लिए उसने, अ, यूज किया एम एंड एन, ठीक है, that means this is M and this is N, clear. अब यहाँ पे देखो आपके पास में, अ, एक और भी गिवन है equation, U is equal to, U is equal to M by X, ठीक है, और आपके पास में गिवन है V is equal to N by Y, N by Y, clear. अब यहाँ पे अगर हम देखें तो u की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, u की वैल्यू अगर आप देखते हो तो क्या बनेगी, u अगर हम देखते हैं तो m, m की वैल्यू क्या है, m is equal to B, ठीक है, और x की वैल्यू क्या है, ए क्यूब, क्लियर। इसी तरह से अगर हम इसको देखते हैं, u हो गया ये हमारे पास में, v को अगर मैं देखूं तो n, n की वैल्यू क्या है आपके पास में, यस, n की वैल्यू बेटा टू बी, ठीक है, और यहाँ पे अगर हम देखें y, तो y की वैल्यू क्या थी आपके पास में, eight A cube, eight A cube, okay. अगर हम दोनों को देखते हैं तो यहाँ से आपके पास में वैल्यू क्या होगी, this is u, u is equal to B by A cube, ठीक है, and v is equal to B by four A cube, that means कि यहाँ पे u की वैल्यू किसके इक्वल होगी बेटा, फोर वी के इक्वल होगी, u इज इक्वल टू क्या आ गया आपके पास में, फोर वी आ गया, क्लियर? कोई डाउट इसके अंदर? ऐसे भी कर सकते हो आप, you by, इसको ऐसे लिख लो, you by we की वैल्यू निकाल लो। कैसे निकालोगे? B by A cube divided by है, दैट मीन्स कि divided by B by four A cube करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, पलट जाएगी वैल्यू। दैट मीन्स कि क्या हो जाएगा ये आपके पास में four A cube divided by B, ये इसके साथ कैंसिल आउट हो गया, ये इसके साथ कैंसिल आउट हो गया, U is equal to four B. दोनों तरह से कर सकते हो आप, ठीक है। तो क्या आ गया आपके पास में? हाँ जी, option A will be the correct answer, option A will be the correct answer. ऐसे तो सिंपल था क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन है, कोई खास फॉर्मूला नहीं लग रहा, जस्ट लॉजिक जरूर लग रहा है। हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि क्या कह रहा है वो। जैसे यहाँ पे उसने कहा है कि ए है तो ये हो गया टू ए, ठीक है। अब यहाँ पे ए के बजाय दोनों जगह पे यूनिट्स हम वन लेके भी चल सकते थे। यहाँ पे ये वन है तो ये टू है, क्लियर, ये वन है तो ये टू है। अगर क्योंकि यहाँ पे सारा रिलेटिव में आपको फाइंड आउट करना है तो उसके अंदर आपकी ए बी की कंफ्यूजन भी नहीं रहेगी। देखो कैसे, देखिए बेटा कैसे, अगर मान लो मैं ये कंसीडर करके चलती हूँ इसकी जगह पे, मैंने कहा इसने क्या कहा, Q is two times that P, Q two times है किससे, P से। दैट मीन्स कि this is one, this is two, volume कितना है, this is one, this is eight, clear. अब यहाँ पे उसके बाद में क्या कहा है उसने, वॉल्यूम है तो this is x is equal to one आ गया हमारे पास में, y की वैल्यू कितनी आ गई, एट आ गई। इसी तरह से ये हमारे पास में रेशियो में वैल्यूज है, एग्जैक्ट वैल्यूज नहीं है, इस बात का भी ध्यान रखना, क्योंकि रिलेटिव में आंसर पूछा है तो आप ऐसे कर सकते हो, ओके। तो इसी तरह से अगर हम बात करते हैं बेटा मास की, तो मास का उसने क्या कहा, Q is two times that of P, Q का टू टाइम्स है, दैट मीन्स कि this is one, this is two, okay. तो यहाँ पे अपने पास में दे हो गया हमारे पास m, ये हो गया हमारे पास में n। अब डायरेक्टली वैल्यूज पुट करो, देखो डायरेक्टली वैल्यूज पुट करो, u कितना हो गया हमारे पास में one by one by one, and v कितना हो गया आपके पास में two by eight, that means कि one by four, okay. That means कि u वन है तो ये वन फोर्थ है, दैट मीन्स कि u क्या है, फोर टाइम्स है v का, दैट मीन्स कि u is equal to four times of v। जैसे आपको अच्छा लगे वैसा कर सकते हो, इट डिपेंड्स कि आपका कंसेप्ट कितना क्लियर है, आप कंफ्यूज नहीं होने चाहिए, ओके, रॉन्ग, uh, नहीं करके आना आपने। डन। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, ए पीस, ये 2016 का क्वेश्चन है बेटा, 2016 का क्वेश्चन है। क्या है, a piece of tin in the form of rectangle having a length of 12 centimeter and 8 centimeter, then it is used to construct a closed cube. आपके पास में क्या है, एक रेक्टेंगुलर टिन का पीस है, ठीक है। अब उससे आपको क्या बनाना है, एक क्यूब बनाना है, ठीक है। तो कह रहा है कि the side of the cube, cube की साइड कितनी होगी। तो अब यहाँ पे हमें पता है कि अगर मैं कहूँ एरिया, ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल जो हमारे पास में, आ, टिन है का पीस है, तो उसके रेक्टेंगल का कितना हो गया, ट्वेल्व इंटू एट हो गया, twelve into eight centimetre cube हो गया, सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया, सॉरी। ओके, अब अगर हम बात करते हैं किसकी, आ, इसमें क्यूब बनाना है, दैट मीन्स कि एरिया ऑफ क्यूब, तो क्यूब का कितना हो गया बेटा, six A square, six A square है। ए स्क्वायर क्या है, साइड, क्यूब की साइड क्या होती है, सारी साइड्स इक्वल होती हैं, तो यहाँ पे अगर हम सरफेस एरिया करें तो इतना है। अब एक बात का ध्यान रखो कि ये दोनों क्या रहेंगे आपके पास में, इक्वल रहेंगे, तो यहाँ पे ये कितना आ गया, ट्वेल्व इंटू एट, डन। तो यहाँ से अगर मैं इसको कैंसिल आउट करती हूँ तो बेटा आ गया ये two, A square is equal to कितना हो गया, सिक्सटीन, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, फोर। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में, four centimetre, four centimetre. Confuse नहीं होना कि हाँ जी यहाँ पे मैडम आपने ना एरिया लिया है, वॉल्यूम क्यों नहीं लिया, या सरफेस एरिया यहाँ पे आपके पास पेरीमीटर क्यों नहीं ली। रीज़न यहाँ पे है कि उसने सिर्फ ये कहा है कि उसकी हमें एक क्यूब कंस्ट्रक्ट करना है, ठीक है। तो जो मटेरियल यूज़ हो रहा है तो अंदर से जो एरिया है, एरिया तो दोनों केसेस में सेम रहेगा ना बेटा, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट देखिएगा, हाँ जी, अगर आपके पास में ऐसा होता है कि हाँ जी एक पर्टिकुलर, अ, अगर अपने पास में क्वेश्चन के अंदर इस तरह से कुछ आ जाता है कि एक मेरे पास में मान लो सिलेंडर है ये, ठीक है, एक मेरे पास में दूसरा सिलेंडर है, या फिर मेरे पास में क्यूब है, या मेरे पास में क्यूब है या फिर सिलेंडर है, इस तरह से कुछ, ठीक है। और अगर वो कह रहा है कि हाँ जी दोनों के अंदर सेम नम-, सेम, अ, मटेरियल फिल हो सकता है, तो उस केस के अंदर क्या करेंगे हम, वॉल्यूम चेक करते हैं। उस केस में क्या चेक करते हैं हम, वॉल्यूम कितना कंटेन कर पाएगा। जब भी हमारे पास में बात आती है कितना कंटेन कर पाएगा, तो उस केस के अंदर हम क्या लेते होते हैं, वॉल्यूम लेते हैं। क्या लेते हो, वॉल्यूम लेते हो। ओके, तो अब आते हैं हम क्वेश्चन की तरफ नेक्स्ट, जो कि 2016 का ही क्वेश्चन है। क्या है, ए सिलेंड्रिकल ओवरहेड टैंक, एक टैंक है cylindrical, 2 metre and 7 metre height, to be filled from underground tank of size 5.5 meter into 4 into 6 meter. Then how much portion of underground tank is still filled with water after filling the overhead tank completely? एक तरह से ये लगा के चलो कि एक आपके पास में अंडरग्राउंड टैंक है, उससे आपको अपनी टैंकी फिल करनी है, ठीक है। अब जो टैंकी है वो क्या है, सिलेंड्रिकल फॉर्म में। अब ये कह रहा है कि जो सिलेंड्रिकल फॉर्म में टैंक है, इसका आपको रेडियस गिवन है कितना, टू, और आपके पास में हाइट गिवन है वो कितनी है, सेवन। अब हमें पहले ये देखना पड़ेगा कि इसके अंदर कितना वाटर कंटेन हो सकता है। तो हम अगर इसके अंदर चेक करें कि कितना वाटर आएगा तो कैसे चेक करोगे, उसका वॉल्यूम फाइंड आउट करोगे। और वॉल्यूम आपके पास में क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। तो क्या हो गया आपके पास में, पाई आर की वैल्यू कितनी गिवन है, टू, दैट मीन्स कि two into two and seven, कितना आ गया, एटी एट। अब ये है बेटा मीटर में मीटर क्यूब। ओके क्लियर। अब हम बात करते हैं कि जो अंडरग्राउंड टैंक है उसमें कितना वाटर, उसमें से ही फिल होगा ना हमारे, अ, जो ओवरहेड टैंक है उसके अंदर। तो यहाँ पे अंडरग्राउंड टैंक का अगर मैं बात करूं, उसका वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम कंफ्यू-, ये नहीं सोचना कि हमें अलग से कुछ फॉर्मूला बहुत ज़्यादा याद करने, कुछ नहीं करना। सिलेंडर का सिंपल है, सिलेंडर का कर लोगे, क्यूब का भी सिंपल है, ए क्यूब, ठीक है ना, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर सरफेस एरिया की बात करें तो सिक्स ए स्क्वायर, ओके, ज़्यादा कोई टफ नहीं है। अब यहाँ पे देखो, अब हमने यहाँ पे देखे तो क्यूब का क्या है, जितनी भी साइड, अगर मान लो क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड मीन्स what कि आपके पास में लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट सारी अलग-अलग है, तो उस केस में क्या करना है, अगर क्यूब है तो सेम है सारी सारे, ए क्यूब हो गया, अगर अलग-अलग है तो तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, five point five into four into six. Point को बेटा रिमूव कर लिया हमने, पॉइंट को रिमूव कर लिया, इसको सॉल्व कर लेते हैं। ओके, ये हो गया ग्यारह से दो और ये हो गया बेटा आपके पास में दो, then thirty two metre cube. Okay, अब इस टैंक में से जो हमारे पास में अंडरग्राउंड टैंक है, इससे ओवर, अ, जो अपना ओवरहेड टैंक था उसको फिल कर दिया, तो रिमेनिंग वाटर कितना बच गया, रिमेनिंग वाटर कितना बच गया, वन थर्टी टू के अंदर से एटी एट माइनस किया, दैट मीन्स कि कितना बच गया आपके पास में फोर्टी फोर। अब उसने ये नहीं पूछा आपसे कि कितना बच गया, क्वेश्चन ये है यहाँ पे कि कितना पोर्शन अभी भी आपका, ये कह रहा है कि, uh, how much portion of the underground tank is still filled with, अभी भी कितना भरा हुआ है, तो पोर्शन पूछा है कितना पोर्शन, तो उस केस के अंदर हमने उसको कंपेयर करना है कि फोर्टी फोर बचा है, किससे कंपेयर करेंगे, जितना उसके अंदर पहले था, पहले कितना था one thirty two, that means कि कितना आ गया वन बाई थ्री, कितना आ गया आपके पास में वन बाई थ्री। तो आंसर क्या आ जाएगा, one by three will be the correct answer, one by three will be the correct answer. Clear, कोई इसमें डाउट? सिंपल था। अगर मान लो इसमें यहीं पे क्वेश्चन आ जाता है, देखो एक और मैं बताती हूँ, क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है एग्जाम के अंदर कि एक ये मेरे पास में, अ, अंडरग्राउंड, ध्यान से समझेंगे सभी, एक मेरे पास अंडरग्राउंड टैंक है उसकी डायमेंशंस गिवन है, एक मेरे पास ओवर हेडेड टैंक है उसकी भी डायमेंशन गिवन है। अब ये पूछा जाए कि जो अंडरग्राउंड टैंक से उतने कितने ओवर हेडेड टैंक हम फिल कर सकते हैं, कितने टैंक फिल कर सकते हैं, ये भी तो आ सकता है।
ठीक है ना। तो कितने टैंक फिल कर सकते हैं, एक टैंक ही फिल होगा, एक टैंक ही फिल होगा, या आप ये कह सकते हो कि डेढ़ टैंक फिल कर सकते हैं, एक तो पूरा फिल हो जाएगा और दूसरा आधा फिल होगा, दूसरा आधा फिल होगा, क्योंकि एक टैंक के अंदर 88 लीटर वाटर चला जाएगा, दूसरे के अंदर आधा जाएगा 44 लीटर। तो क्या हम क्या कह सकते हैं कि, आ, आ, वन एंड हाफ टैंक, वन, एक तो पूरे का पूरा और दूसरा आधा। क्लियर, इस तरह से भी आ सकता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है 2017 का क्वेश्चन क्या है, two walls and a ceiling of room meet at the right angle triangle, ठीक है, right angle at a point P. A fly in the air 1 meter from one wall, 8 meter from other wall and 9 meter from the point P. How many meter fly from ceiling? अब देखो ये एक, ये कह सकते हो आपकी विजुअलाइज करने वाला क्वेश्चन है, विजुअलाइज करने वाला क्वेश्चन है। आप जिस भी रूम के अंदर बैठे हुए हो उस टाइम पे थोड़ा सा विजुअलाइज करेंगे मेरे साथ में ना। अब देखो जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास में एक रूम है, ठीक है, अब उस रूम के अंदर एक फ्लाई है। अब वो फ्लाई, अब अगर मैं एक पर्टिकुलर कॉर्नर की बात करूं अपनी छत की तरफ, तो उस केस के अंदर आप देखिए कि जो फ्लाई है वो तीनों हिस्सों से, अपनी छत से भी और दो वाल्स जो हैं उनसे भी क्या है, कुछ दूरी पे है, कुछ दूरी पे है। अब यहाँ पे उसने कहा है कि जो फ्लाई है वो कह रहा है कि जो ये आप बेटा थ्री डायमेंशंस रूम की तरह आपने थोड़ा सा विजुअलाइज करके चलना है। दिस इज पॉइंट पी, मान के चलते हैं दिस इज पॉइंट पी, ठीक है। अब एक साइड से कह रहा है कि the fly is in air, अब फ्लाई ना यहाँ पे कहीं पे है, ऐसे मान के चलो, ठीक है, मतलब कि आप छत से थोड़ा सा नीचे है, छत से थोड़ा सा नीचे है, ठीक है। अब उस केस के अंदर वो एक अलग-अलग साइड्स है, अलग-अलग साइड्स हैं, तो वो कह रहा है कि एक दीवार के साथ में तो 9, अ, है आपके पास में, एक दीवार के साथ में क्या है, the flies in air 1 metre from one wall, 8 metre from the other wall and 9 metre from the point P. और ये जो पॉइंट पी है इससे वो कितनी है, 9 है, पॉइंट पी से 9। ये डायरेक्ट नहीं है, डायरेक्टली नहीं कर सकते, ये थ्री डायमेंशन में बन रहा है, ठीक है। तो जब भी इस तरह से देखा जाए तो एक तरह से देखा जाए तो ये एक तरह का क्यूबॉइड बना रहा है, क्यूबॉइड बन रहा है। रूम क्या है, क्यूबॉइड शेप होती है बेटा। तो यहाँ से इस पर्टिकुलर पॉइंट से जहाँ पे फ्लाई है वहां से एक क्यूबॉइड बन रहा है अपना, एक क्यूबॉइड बन रहा है। अब ये कह रहा है कि एक पॉइंट जो है अगर मैं देखूं तो वहां से है ये 1, ठीक है, और जो दूसरा पॉइंट है वहां से कितना है ये आपके पास में, हाँ जी 8, और जो बीच वाला जो पॉइंट है वहां से कितना है 9। तो कह रहे बताओ सीलिंग से कितना होगा, कितनी ऊंचाई पे अगर ये देखा जाए तो कितने पे है, ठीक है। तो जब भी इस तरह से क्वेश्चन आता है तो एक तरह से ना ये, ये एक इंपॉर्टेंट टाइप है, ध्यान से समझ लो आप। तो ये है जो मिड पॉइंट से पी पॉइंट से जो डिस्टेंस बताया, this is the diagonal of the cuboid. Diagonal बन रहा है एक तरह से, तीन डायमेंशन है आपकी छत की, ठीक है। तो अब उसके अंदर से अगर हम देखें बीच में तो वो क्या बन रहा है, एक डायगोनल बन रहा है, ठीक है। तो डायगोनल ऑफ क्यूबॉइड क्या होता है मनीषा, डायगोनल ऑफ क्यूबॉइड क्या होता है आपके पास में, अगर आपके पास में स्क्वायर का डायगोनल फाइंड आउट करना, एक मान लो मेरे पास में इस तरह से कुछ बना हुआ है, ठीक है, तो उसका हम डायगोनल कैसे फाइंड आउट करते हैं, मान लो ये ए है और ये बी है और ये सी है, तो सी इज इक्वल टू क्या होता है आपके पास में, A square plus B square, ठीक है। इसी तरह से अगर क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड का डायगोनल अगर आपको फाइंड आउट करना है तो उसके फॉर्मूला क्या होता है कि जो भी उसके तीन साइड्स हैं, लाइक ए हो गया आपके पास में, ए हो गया एक, A square plus B square and plus तीसरा पॉइंट मान लेते हैं हम सी स्क्वायर। क्लियर है। अब यहाँ पे जो पॉइंट पी से है वो हम ये मान के चल रहे हैं दिस इज द डायगोनल, ठीक है ना, सेंटर से ऐसे जा रहा है ना, ये हो गया डायगोनल। और जो तीन साइड्स है जो कि दो तो दीवार के साथ में और एक छत के साथ में, तो उनसे जो डिस्टेंस है वो ये तीनों डिस्टेंसेस हो गए, ठीक है। अब पहला डिस्टेंस उसने क्या कहा है यहाँ पे हमारे पास में वन मीटर, तो वन मीटर का वन स्क्वायर हो गया। दूसरा क्या कहा है उसने, हाँ जी, दूसरा आपको कहा है एट, एट स्क्वायर हो गया प्लस सीलिंग के साथ सी स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में अगर मान लो मैं कहती हूँ कि इसको मैंने स्क्वायर रूट को रिमूव करना है तो कित-, कैसे करेंगे, ये आ गया आपके पास में स्क्वायर कर दिया हमने, ये हो गया आपके पास one plus sixty four plus C square. That means what कि सी स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास eighty one minus sixty five, कितना हो गया आपके पास में सिक्सटी फाइव आ गया, ये एटी वन है बेटा, और यहाँ से आपके पास में हो गया सिक्सटी फाइव, कितना आ गया सिक्सटी, तो सी की वैल्यू क्या आ गई आपके पास में फोर आ गया। Clear? So your answer will be option A, four will be the correct answer. Done. इसी तरह से एक और क्वेश्चन भी आ जाता होता है एग्जाम के अंदर कि एक आपके पास में रूम है, रूम के अंदर आपको एक स्टिक प्लेस करनी है, एक रोड हमने प्लेस करनी है, तो बताओ मैक्सिमम, मैक्सिमम लेंथ की कित-, रोड आप कौन सी प्लेस कर सकते हो। तो मैक्सिमम लेंथ अगर आपको फाइंड आउट करनी है तो उसमें भी क्या फाइंड आउट करोगे बेटा, क्यूबॉइड फाइंड आउट करोगे कि उस लेंथ जो आपके पास रूम है, रूम की लेंथ, विड्थ और हाइट तीनों कंसीडर करोगे और उसके अंदर यही फॉर्मूला लगेगा आपका। क्लियर? अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है कि हाँ जी डायगोनल, क्योंकि मैक्सिमम से सबसे बड़ी कौन सी होगी, क्यूबॉइड का डायगोनल देखेंगे, उस डायगोनल के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो वो हमारे पास में क्या होगा, एक तो फ्लोर के अपने पास में एक पॉइंट के नीचे टिकेगी और दूसरी आपके पास में सीलिंग के साथ में, तो उसका लिए फॉर्मूला बेटा यही होता है, length square plus breadth square plus height square. Clear? Now let us move to the next one. हाँ जी, नेक्स्ट है आपके पास स्क्रीन पे, there are twenty four equally spaced point, two thousand seventeen का क्वेश्चन है। क्या है यहाँ पे, on a circumference of circle, एक सर्कल है उसकी सरकमफ्रेंस पे इस तरह से ट्वेंटी फोर पॉइंट्स बने हुए हैं।
देख लेना जितने भी बन रहे हैं, ठीक है। इस तरह से 24 पॉइंट्स बने हुए हैं। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि what is the maximum number of equilateral triangles that can be drawn taking set of the three points. तीन तीन पॉइंट्स को हम कंसीडर करें तो उस केस के अंदर क्या कह रहा है कि कितने मैक्सिमम ट्रायंगल्स बन सकते हैं, वो भी इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्लियर? तो अब देखो अगर मान लो हम देखें तो जो टोटल एंगल बनता है वो कितना बनता है बेटा, 360 डिग्री का एंगल होता है, 360 डिग्री का एंगल होता है सेंटर पे। तो अगर हम देखें यहाँ पे आ, आ, ये वर्टिसेस कितने बनेंगे आपके पास में, एंगल अगर मैं देखूँ एक पर्टिकुलर का सेंटर से तो कितना बनेगा अपने पास में, हाँ जी क्या ऐस कैसे एंगल फाइंड आउट करोगे आप, डिवाइडेड बाय कितना करेंगे, 24 पॉइंट्स है, 25 फोर पार्ट्स के अंदर एक तरह से हमारा सर्कल डिवाइड हो गया, हमारा सर्कल 24 पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो गया, तो इसको मैं 24 से डिवाइड कर दूँ, कितना आ गया आपके पास में, 15 आ गया। ये पॉइंट क्लियर है। अब उसने कहा है कि maximum number of equilateral triangle कितने बनेंगे, तो यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट आपने ध्यान रखना है, मैं लिख देती हूँ। Two consecutive vertices, two consecutive vertices of an equilateral triangle, equilateral triangle subtend an angle of subtend at an angle of 120 degree, at angle of 120 degree. हमेशा याद रखना कि जो वर्टिसेस है, two consecutive vertices of the equilateral triangle subtend at 120 degree, 120 degree पे सबटेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने बनेंगे, नंबर ऑफ पॉसिबल ट्रायंगल्स कितने, मैक्सिमम कह रहा है ना बेटा, क्या कहा उसने, मैक्सिमम नंबर ऑफ, ठीक है। तो मैक्सिमम पॉसिबल ट्रायंगल्स कितने बनेंगे, ये हो गया आपके पास में 120 डिवाइडेड बाई 15, that means की 8। ये थोड़ा सा, ये थोड़ा सा आपके लिए कह सकते हो कि ज्योमेट्री का कंसेप्ट आ गया इस क्वेश्चन के अंदर। ये this is not from mensuration, geometry का कंसेप्ट है बेटा, ज्योमेट्री का कंसेप्ट है, आप स्किप कर सकते हो, हर बार नहीं आता है ज्योमेट्री का कोई कंसेप्ट, हर बार नहीं आ रहा है, तो आप ये कह सकते हो कि हाँ जी जो पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज़ हैं आपको, जैसे स्क्वायर सर्कल, इनकी प्रॉपर्टीज़ अभी लर्न करने की जरूरत नहीं है, इतना टाइम है नहीं, ठीक है ना। तो बट अगर मान लो इस तरह का से कुछ क्वेश्चन आ जाता है तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर। हाँ जी, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट 2017 का क्वेश्चन है। क्या था question? The the minimum number of points of intersection of square and circle is 2। Second आपके पास में स्टेटमेंट है the maximum number of points of intersection of square and circle is 8। Okay, दो स्टेटमेंट्स गिवन है and the question is which of the following, which of the above statement are correct. दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है या फिर दोनों करेक्ट है। अब देखो, अगर हम बात करते हैं पहले वाले की, तो एक स्क्वायर है और एक सर्कल है। अब देखो ऐसा भी तो हो सकता है ये स्क्वायर यहाँ पे और ये सर्कल यहाँ पे। इसने ऐसा तो नहीं कहा कि हाँ जी दोनों जॉइंट है, ऐसा तो नहीं कहा। दैट मीन्स व्हाट कि मिनिमम जो इंटरसेक्शन के पॉइंट कितने हो सकते हैं, 0। ऐसी भी तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि हाँ जी ये आपके पास में इधर है और यहाँ पे आपके पास सर्कल है, तो इंटरसेक्शन पॉइंट कितना हो गया, 1। ठीक है, तो इट डिपेंड्स। ऐसा भी हो सकता है कि ये एक सर्कल है और ये ऐसे एक rectangle, that means intersection points कितने हो गए, 2। ओके, तो जरूरी नहीं है कि मिनिमम 2 रहेगा, तो ये पहले वाला क्या हो गया आपके पास में, रॉन्ग हो गया। हाँ जी, फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग। अगर हम दूसरे की बात करें, क्या the maximum number of points of intersection, maximum कितने हो सकते हैं, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो दिस इज ए सर्कल। ठीक है, अगर मान लो मेरे पास में ये अंदर है तो उस केस में कितना बनेगा, 4 इंटरसेक्शन पॉइंट्स बन रहे हैं, 1 2 3 एंड 4। इसी तरह से अगर सर्कल, अ, अंदर है तो भी 4 बन रहे हैं, बट एक केस अपना ऐसा भी तो कुछ बन सकता है। ओके, तो इस तरह का भी कुछ केस बन सकता है। तो ये हर तरह से कितना बन रहा है अपने पास में, अभी भी कितना बन रहा है आपके पास में, हाँ 4 बन रहा है, स्क्वायर है बेटा। ठीक है, तो अगर मान लो इस तरह से कुछ हो, और देखो अगर मेरे पास में ये, ठीक है, अब ऐसे भी तो सर्कल बन सकता है, ऐसे भी तो बन सकता है, तो उस केस में क्या हो गया, एक साइड से दो जगह से इंटरसेक्शन पॉइंट आ रहे, 4 6 और 2 8। ठीक है, तो कितना हो गया आपके पास में, मैक्सिमम 8 जाएगा। सारे केसेस अगर हम चेक करें तो मैक्सिमम कितना जाएगा, 8 जाएगा। दैट मीन्स कि सेकंड करेक्ट है। क्या जाएगा, only B is correct, only two, only, only second statement is correct. Clear. उसके बाद देखिए, हाँ, ये तो हो गया था अपना। हाँ जी, नेक्स्ट इज 2016 का क्वेश्चन है बेटा। क्या है देखो, A B is a vertical trunk. 16 के अंदर ही आए थे वैसे ज्योमेट्रिक टाइप्स क्वेश्चन ना, उसके बाद में नहीं आए हैं, 16 के बाद नहीं आए, 17, 18, 19, 20 तक, फिर उसके बाद ज्योमेट्री के क्वेश्चन नहीं आए। बट ये देखो कि लॉजिकल क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है, इसके लिए ये वाला जो क्वेश्चन इसके लिए तो ज्योमेट्री वगैरह कुछ भी, चाहे आपको Mensuration आती हो ना आती हो, ज्योमेट्री आती हो ना आती हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट आपका लॉजिक कंसेप्ट जो है वो क्लियर होना चाहिए। क्या है, A B is a vertical trunk of huge tree, एक ट्री है उसका ये ट्रंक है। Okay, A B, A being the point where the base of the trunk touches to the ground. Due to a cyclone the trunk has been broken at point C. इसी पॉइंट से ट्रंक टूट गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, at the point C which is at the height of 12, जो कि हाइट कितनी है 12, यहाँ से लेके यहाँ तक की हाइट कह रहा है 12 है और वो टूट गया। अब एक थोड़ा सा लॉजिक देखो, अगर वो कोई भी चीज़ ऐसे है मेरे पास में, सीधा हाथ है मेरा, अगर टूटेगा तो ऐसे टेढ़ा जाएगा, दैट मीन्स कि ये वाला जो हिस्सा है बी, ये टूट के ऐसे जाएगा, नीचे ग्राउंड पे जाके जुड़ेगा। तो उसने यही कहा, broken pair is partially attached to the vertical portion of the trunk C, जो ब्रोकन पार्ट था वो यहाँ से जुड़ा हुआ था। If the end of the broken part B touches the ground at point D, ground से डी पे टच हो गया, which is at a distance of 5 metre from A, जो कि ए से 5 मीटर है, कह रहा है ये 5 है। ओके, अब बताइए then original height of the trunk, trunk की ओरिजिनल हाइट कितनी है। अब देखो ये वाला जो हिस्सा है मेरा, है ना, ये ऊपर से टूट के यहाँ पे लगा है, दैट मीन्स कि अगर मेरे पास में ये वाली लेंथ मुझे पता चल जाए, कहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक की लेंथ अगर मुझे पता चल जाती है, तो उससे क्या होगा कि टोटल अगर मेरी लेंथ है तो कितनी हो जाएगी, ये यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक। क्लियर। अब यहाँ पे देखो ये जो बीसी और सीडी, बीसी और सीडी तो दोनों इक्वल ही है ना, ये वाला ही पार्ट ऐसे टेढ़ा होके लगा है ना नीचे। ओके, तो अगर इसको फाइंड आउट करना, सीधा पाइथागोरस लगा के आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो सी डी की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, 12 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर का स्क्वायर रूट, दैट मीन्स कि 144 प्लस 25 का स्क्वायर रूट मीन्स कितना आ गया आपके पास में 13। डन, दिस इज 13। तो टोटल लेंथ कितनी होगी, अगर हम ओरिजिनल लेंथ देखें, किसकी हाइट देखें ट्रंक की, तो कितनी होगी, 12 तो बेटा ये और 13 ये, कितना हो गया आपके पास में 25। So your answer will be option B 25, option B 25 will be the correct answer. Done. हाँ जी, अब सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन देख लेते हैं एक दो। देखो बेटा यूनिट से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं, तो एक यूनिट से रिलेटेड सिंपल सा क्वेश्चन कर लेते हैं। A cube of 1.7 litre volume will have edge close to, बताओ एक क्यूब है, क्यूब है उसका वॉल्यूम है 1.7 लीटर। अब यहाँ पे ध्यान देखो उसने लीटर में कहा है, लीटर है, क्यूब का वॉल्यूम दैट मीन्स कि उसके अंदर 1.7 लीटर वाटर आ सकता है, इस तरह का कुछ है। तो क्यूब है उसका हमारे पास में वॉल्यूम कितना है 1.7 लीटर। अब यहाँ पे यूनिट आपकी क्लियर होनी चाहिए क्या कि 1 लीटर किसके इक्वल होता है, 1 litre is equal to 1000 centimetre cube. Okay, that means कि जो वॉल्यूम है वो हमारे पास में कितना आ गया 1.7 into 1000 centimetre cube, that means this is 1700। Okay, और वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, ए क्यूब एच का क्यूब। ओके, तो अब बताओ कह रहा है कि ए की क्लोजेस्ट टू कितना होगा, तो अगर हमने ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो क्या करेंगे हम, क्यूब रूट करेंगे।
ओके, अगर हम इसका क्यूब रूट करते हैं तो बेटा नियर बाई वैल्यू अगर हम उठाते हैं तो हमें पता है कि 11 क्यूब कितना होता है, yes 11 cube is equal to 12 cube is equal to 1728, 13 cube is equal to 2197। अब नियरेस्ट वैल्यू अगर मैं देखूं 1700 के तो नियरेस्ट वैल्यू कितनी है, ये है, दैट मीन्स कि क्या आएगा 12। ओके, तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में, अप्रोक्सीमेट 12 सेंटीमीटर। डन। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपके पास ए मिल्क कंटेनर, एक मिल्क का कंटेनर है, milk container is 8 centimetre long, 50 centimetre wide, what should be its height so that it can hold 4 litre of milk. 4 litre उसके अंदर कह रहा है मिल्क आ जाना चाहिए। ओके, अब अगर हम बात करते हैं मिल्क की, मिल्क की बात करते हैं तो अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि 4 लीटर मिल्क आना चाहिए। तो अब देखो यहाँ पे आपके पास में क्या है, हाँ हाँ जी 4 सेंटीमीटर 50 ये है। तो अब यहाँ पे एक क्यूबॉइड है, अगर मान लो सारी की सारी जो, अ, डायमेंशन सेम हो फिर तो क्यूब हो गया, उसके अंदर कुछ कंटेन कर रहे हैं, बट एक कंटेनर जिसके अंदर आपके पास में लॉन्ग वाइड ऐसे कह रहा है, लेंथ विड्थ गिवन है, दैट मीन्स कि क्यूबॉइड है। और जब वो क्यूबॉइड है तो उसका वॉल्यूम क्या होता है आपके पास में, length into breadth into height. Okay, अब यहाँ पे वॉल्यूम किसके इक्वल का है उसने, 4 litre and 1 litre is equal to 1000 centimetre cube. तो 1000 सेंटीमीटर क्यूब दैट मीन्स कि कितना हो गया 1000 सेंटीमीटर क्यूब। ओके, अब अगर हम यहाँ पे देखें तो लॉन्ग कितना कह रहा हूँ, यहाँ पे अगर हम दो डायमेंशन तो गिवन है आपके पास में, कितनी 8 एंड 50, एंड हाइट आपको फाइंड आउट करनी है, कितना आ जाएगा, हाइट कितनी आ गई बेटा, कैंसिल आउट कर दो, आठ पाँच चालीस, चार सौ से दस आ गया आपके पास में, दैट मीन्स कि 10 सेंटीमीटर। कितना आ गया, 10 सेंटीमीटर। तो डायमेंशंस का थोड़ा सा आइडिया आप ले लेना जरूर एग्जाम से पहले। ओके, सो आई होप सभी क्वेश्चन सभी को इजीली समझ आए। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट आ रहा है in that case you can comment in the comment section. अगर आपको लगता है कि वीडियो कहीं ना कहीं कुछ हेल्पफुल है, कुछ समझ में आया है, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, अपने फ्रेंड्स के साथ सभी शेयर जरूर करेंगे। Okay, so students it was all for today, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you.